हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दो शेयर्स के बारे में। यस, इन दो शेयर्स की अगर हम लोग बात करें तो इनको कवर करने के पीछे का रीज़न क्या है? तो सबसे पहले फंडामेंटली क्या ये कंपनियां स्ट्रांग है, तो उसमें से एक कंपनी दोस्तों फंडामेंटली स्ट्रांग है जिसने अपने आप को प्रूव किया, आप ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हो। सेकंड कंपनी क्या वीक है क्या? तो वीक तो नहीं बोल सकते, बट छोटी कंपनी है, मतलब माइक्रो कैप टाइप की कंपनी है, बट इसमें वो पोटेंशियल नज़र आता है कि ऐसी कंपनी शायद से बड़ी बन सकती है। सो ये एक मुद्दा हो गया। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो ये जो कंपनीज है, जैसे कि आपको पता ही है कि टेक्निकली भी Stock Market में वर्क यहाँ पे किया जाता है, ठीक है। एंड उसके हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो आपको पता है एक टर्म होता है, कौन सा? मल्टी ईयर Breakout. यस दोस्तों, मल्टी ईयर Breakout मतलब क्या कि एक जो शेयर है, जो कि अगर मैं आप लोगों को एक लेवल दिखा दूँ कि बहुत समय तक एक पर्टिकुलर ऐसा रेंज था, जैसे कि मान लीजिए कि ये सौ के सौ रुपये का एक रेंज था, ठीक है, ये वाला रेंज पकड़ लीजिए, तो इसको जाता था, टच होता था, नीचे आता था, टच होता था, नीचे आ जाता, ऐसा बहुत बार होता था बहुत समय तक, ठीक है, एंड बहुत सालों तक। तो इसको बोला जाता है कि हाँ, ये मल्टी ईयर रेसिस्टेंस यहाँ पे ये स्टॉक का देखने को मिल रहा है। एंड अगर ये लेवल को तोड़ा कंपनी ने, हंड्रेड के ऊपर निकल गया एंड क्लोजिंग अगर देख दी, तो इसको हम लोग मल्टी ईयर Breakout यहाँ पे बोल देते। सेम हम लोग को वैसे ही सपोर्ट के वक्त भी ये देखने को यहाँ पे मिल जाता है। टेक्निकली अगर देखा गया तो ये चीज़ थोड़ी सी हम लोग को अच्छी तरीके से वर्क होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। क्योंकि अगर देखा गया तो टेक्निकली मतलब बेसिकली क्या होता है कि उसी रेंज पे क्या हो जाता है कि जो टेक्निकल एनालिस्ट जो होते हैं, हाँ, वो बहुत सारे इंटर कर रहे थे, यार मल्टी ईयर Breakout हुआ तो अच्छा खासा पैसा बनेगा, तो बहुत सारे लोग बाय करने के चलते वो स्टॉक सडनली हम लोग को तेज़ होते हुए देखने को मिल जाता है। सो ऐसे ही ये दोनों स्टॉक में भी हम लोग को पैटर्न बनते हुए देखने को मिल रहा है, वो भी एक एडिशनल पॉइंट है। तो आप चाहो तो इनको ज़रूर रडार के ऊपर रख सकते हो। तो पहली कंपनी कौन सी है दोस्तों, तो फाइव एटी टू पे ये स्टॉक चल रहा है। छः महीने के रिटर्न की बात करें तो दस परसेंट है, एक साल की बात करें तो इक्कीस परसेंट है, पाँच साल की बात करें तो लगभग दो सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न्स यहाँ पे बन रहे हैं। तो आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे ये वाला जो लेवल है, ठीक है, मतलब छह सौ के ऊपर हम लोग को देखने को मिल रहा था। हाँ, इसको तोड़ने की कोशिश अभी कंपनी ऑलरेडी दो तीन बार करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड आने वाले समय में अभी मतलब रिसेंटली अगर हम लोग बात करें तो वापस कंपनी 582 तक जाते हुए देखने को मिल रही है। सो ज़रूर दोस्तों, अगर कंपनी ने ये जो अपना पुराना लेवल है, राइट, अगर इसको यहाँ पे ब्रेक कर दिया, ठीक है, तो हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं कंपनी में हम लोग को अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिल सकता है। प्रॉपरली कैंडल स्टिक्स पे चेक कर लेना। यहाँ पे अगर हम लोग गूगल की बात करें तो 614 के आसपास ये लेवल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो कंपनी कौन सी है दोस्तों, ये उनो मिंडा, मिंडा इंडस्ट्री। वैसे तो कंपनी तो ख़राब है नहीं, बहुत शानदार कंपनी है, डिस्क्लेमर मैं मेरे साइड से दे देता हूँ, बहुत पुराने समय से ये कंपनी को मैं होल्ड करता हूँ, ठीक है। एंड देखा गया दो बार बोनस भी एंजॉय यहाँ पे कर चुका हूँ, ठीक है। आगे की जर्नी देख लेंगे। पहले इसका नाम मिंडा इंडस्ट्री यहाँ पे हुआ करता था। सो कंपनी की बात करें तो आप देख सकते हो तीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल जाता है उनो मिंडा की बात करें तो। एंड uh, सबसे खास बात कौन सी थी इस कंपनी की जो मैंने आप लोगों को बताई थी? येस, सबसे पहले मैं नीचे आना चाहूँगा तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, यस, सबसे पहले तो प्रमोटर होल्डिंग, ठीक है, बीच में 67 था, प्रमोटर ने वापस अपना स्टेक बढ़ा दिया, ये एक पॉजिटिव संकेत है। F I S D S activities भी आप देख सकते हो, तीस परसेंट में से हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूशंस लेकर बैठे हुए हैं। एंड पब्लिक की बात करें तो ज़्यादा इसमें पब्लिक देखने को नहीं मिलती है, तो एक थोड़ा सा एक हम कह सकते हैं एक हिंट वाली बात देखने को मिल जाती है। ये एक हो गया पॉजिटिव साइन। एंड दूसरा पॉजिटिव साइन कौन सा कि यस, इनके क्लाइंट्स ऑटो एंसिलरी वाली कंपनी, ये तो आप अगर आप इस चैनल को फॉलो करते होंगे तो ये तो विंडो आप लोगों के लिए तो कॉमन बन चुकी होगी। Two wheeler, four wheeler, off road की बात करें तो टू व्हीलर में देखिए बजाज है, B M W है, होंडा, हीरो, के टी एम, महिंद्रा, अभी ये लिस्ट तो आपको बायट हो ही चुकी होगी, रॉयल इनफील्ड, टी वी एस, जितने भी आप लोगों को गाड़ियाँ पता है, राइट, ये सारे के सारे आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। टू, टू व्हीलर हो गए। देन फोर व्हीलर में देख लेना अशोक लेलैंड, डेमलर मतलब मर्सिडीज़ की आप बात कर सकते हो, फोर्ड की बात करें, फियाट, जे एम की बात करें, हुंडई, होंडा, मारुति सुजुकी, ये देखिए सारे के सारे पॉपुलर नाम, मतलब कोई नाम ऐसा छूटेगा नहीं, टाटा से लेकर टोयोटा तक, फोक्सवैगन से लेकर सारे कंपनीज देखने को मिल रहे हैं। एंड ऑफ रोड की अगर हम लोग बात करें तो आयशर, एस्कॉर्ट, जेसीबी भी इन्हीं के क्लाइंट्स देखने को मिल जाते हैं। ऑटो एंसिलरी ये पार्ट्स प्रोवाइड करते हैं। महिंद्रा, न्यू हॉलैंड की बात करें यहाँ पे, ये सभी के सभी स्वराज की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, ये सभी इनके क्लाइंट्स देखने को मिल जाते हैं। एंड रुको रुको, ये तो क्या हो गए, ये तो डोमेस्टिक हो गए। अगर आप साइड में जाओगे तो यस, सेम कैटेगरी आपको इंटरनेशनल में भी देखने को मिलेगी। एंड इसमें भी तीन कैटेगरीज है, वही two wheeler, four wheeler, off road. अब भाई इसमें अगर मैं टू व्हीलर लेता हूँ तो वो भी आप चेक कर सकते हो। आई होप इंटरनेशनल सिलेक्ट हुआ है कि नहीं, एक बार मैं देख लेता हूँ। सो, आप देख सकते हैं, हाँ अभी सिलेक्ट यहाँ पे हो चुका है, लास्ट टाइम नहीं हुआ था। तो टू व्हीलर में भी इसमें आप देख सकते हैं कुछ पॉपुलर ब्रांड्स आपको देखने को मिलेंगे। कावासाकी को आ, के साथ अगर हम लोग बात करें, मोटोगजी की अगर हम लोग बात करें, अगस्टा की बात करें, पिजॉट की बात करें, सभी के सभी इनके क्लाइंट्स देखने को मिल जाते हैं। सो ऑब्वियसली इतने सारे कंपनीज इसके क्लाइंट्स है, मतलब कंपनी में कुछ तो बात होगी। ये तो ऑलरेडी मैं बहुत बार आप लोगों को ये चीज़ें बता चुका हूँ, ये कोई आज हम लोग कवर यहाँ पे नहीं कर रहे, ये चैनल नहीं भी था तब से मैं उसको पहले से यहाँ पे होल्ड यहाँ पे कर रहा हूँ। सो एकदम ईजी हम लोग को समझ में आ जाते हैं। देखिए ऑफ रोड की बात करें, कितने सारे ऐसे पॉपुलर ब्रांड्स हैं जो कि इनके साथ डील करते हैं। मित्सुबिशी की अगर हम लोग बात करें, एकदम बड़े बड़े ब्रांड्स हैं दोस्तों, तो ये हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ा देते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न ने कॉन्फिडेंस बढ़ा दिया एंड क्लाइंट्स ने भी कॉन्फिडेंस बढ़ा दिया। इसी चीज़ के चलते हमें इतने शानदार रिटर्न्स बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ये कौन सी हो गई, ये पहली कंपनी हो गई उनो मिंडा की अगर हम लोग बात करें तो, एंड कंपनी के पीएनएल की भी बात करें तो वो भी स्ट्रॉन्ग यहाँ पे रहता ही है, राइट। मतलब पहले ज़माने में क्या होता था, ज़माने में मतलब कुछ सालों पहले डबल डिजिट में कंपनी का नेट प्रॉफिट हुआ करता था, एंड वही अब अभी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो 100, 200, 400, 700 तक जाते हुए देखने को मिल रहा है। सो पोटेंशियल तो कंपनी में बहुत ही गजब का है, क्लाइंट्स तो आप लोगों ने देख ही लिए हैं, तो जो बिजनेस होता रहता है तो उसमें कंपनी को कोई टेंशन की यहाँ पे बात है नहीं। एंड ड्यू डिलीजेंस भी वैसा हम लोग को हो जाता है कि इतने सारे कंपनीज के मतलब इसके इतने सारे अच्छे अच्छे क्लाइंट्स देखने को मिल जाते हैं, मतलब कंपनी में अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है। एंड जैसे आपको मैंने यहाँ पे बताया कि हाँ ये जो लेवल है उसके करीब जाते हुए देखने को मिल रहा है, जैसे इसको तोड़ देगा तो शायद से एक ब्रेकआउट भी आप लोगों को देखने को मिल सकता है, तो उस हिसाब से भी आप चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो। ये हो गई पहली कंपनी उनो मिंडा। देन दोस्तों हम लोग बात करेंगे second company, and second company में पहले ही डिस्क्लेमर दे दूँ, बहुत ही रिस्की कंपनी है। मेरा काम दोस्तों आप लोगों का सिखाने का होता है, ठीक है, आप खुद से सीखना होता है एंड उसके बाद आपको जो सही लगता है डिसीजन आप यहाँ पे ले सकते हो। बहुत सारे लोग सिर्फ वीडियोस देखते हैं, निवेश कर लेते हैं ब्लाइंडली कुछ भी, तो ऐसा नहीं करना है। सेकंड वार्निंग भी देना चाहूँगा डिस्क्लेमर के साथ साथ कि हाँ ये माइक्रो कैप है, शुरुआत में भी मैंने बोला था, अभी भी बोल रहा हूँ। जो, जो मिंडा इंडस्ट्री थी, उनो मिंडा, जो वो एक मिड कैप कंपनी थी, बट ये वाली कंपनी माइक्रो है। एंड माइक्रो में आपको ये बार बार क्या बताने का मकसद होता है कि हाँ कंपनी कभी भी 50% नीचे क्रैश भी हो सकती है। बहुत ही रिस्की होते हैं, वॉल्यूम्स बहुत कम होते हैं। एक बड़े प्लेयर ने माल अगर बेच दिया सीधा 50-60% क्रैश हो सकता है, इतना डेंजर होता है ये स्टॉक। बट फिर भी आप चाहो तो इनको स्टडी कर सकते हो। 380 पे स्टॉक देखने को मिल रहा है। एक साल का परफॉर्मेंस कितना रहा है, 17% है, ठीक है। वॉलेटिलिटी देखिए, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, राइट। बहुत ज़बरदस्त गिरेंगे, फटाफट फटाफट गिरेंगे, राइट। आपको लगेगा अरे हम लोग फंस गए, फिर वापस रॉकेट बनेगा, अरे लगेगा अच्छा स्टॉक है, फिर गिरेगा। सो इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को इस स्टॉक में देखने को मिल जाती है। देन पाँच साल का डेटा अगर आप देखोगे तो बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस है। एंड ये देखिए, ये वाला जो लेवल है 400 का, राइट, उस लेवल के करीब अभी वापस कंपनी जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ज़रूर आप चाहो तो इस कंपनी को स्टडी कर सकते हैं। एंड ये मत सोचना कि हाँ बहुत ज़्यादा रिटर्न्स यहाँ पे बन चुके हैं, वैल्यूएशन के हिसाब से अभी भी ये कंपनी बहुत ही तगड़ी नज़र यहाँ पे आ जाती है। तो कंपनी का नाम क्या है, जगसोनपाल फार्मा लिमिटेड। ये दोस्तों ये जो कंपनी है अगर देखा गया तो इसका जो सबसे पहले मार्केट कैप देख लेना, केवल 990 करोड़ का मार्केट कैप है, मतलब बहुत ही ज़्यादा रिस्की हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। देन ये कंपनी किस में यहाँ पे काम करती है, तो manufacturing and trading of pharmaceuticals product and APIs में हम लोग को काम करते हुए देखने को मिल जाती है। एंड इनके जो ऑपरेशन है बोथ डोमेस्टिक मार्केट में भी है एंड इंटरनेशनल मार्केट में भी वर्क करते हुए देखने को मिल जाते हैं। कंपनी की अगर हम लोग बैलेंस शीट की बात करें तो रिजर्व्स आप देख सकते हो 145, पहले उसके पहले 100 करोड़ के हुआ करते थे, अभी 145 हुए हैं। कुछ सालों पहले के भी देखना चाहते हो तो वो भी देखिए 83, 90, 100, 109 and right now 145। Then अगर हम लोग बात करें, बहुत अच्छी वाली बात यह है कि कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी कर्जा नहीं है, long term borrowing, short term borrowing zero zero. तो प्योर डेट फ्री कंपनी है, कोई भी इसके ऊपर कर्जा देखने को नहीं मिलता है, जो कि इनको और भी स्ट्रांग बना देता है। And cash and cash equivalent की बात करें, लगभग 114 करोड़ का कैश भी कंपनी के पास देखने को मिल रहा है। सो फुल फ्लेजेड अगर हम लोग बात करें, देखिए कंपनी तो है छोटी, बट छोटी कंपनी में एटलीस्ट इस प्रकार की बैलेंस शीट कुछ तो होनी चाहिए। वैसे बैलेंस शीट हम लोग को ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल रही है। बाकी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जिस सेगमेंट में आता है फार्मा में, ठीक है, तो उसमें तो बड़े बड़े दिग्गज अवेलेबल है, Sun Pharma, doctor Reddy's, Cipla, Mankind, Torrent की बात करें, जायडस की बात करें, अरबिंदो की बात करें, तो उस हिसाब से कंपनी बहुत नीचे आती है। नंबर आठ नहीं पकड़ने का दोस्तों, जिस भी हम लोग कंपनी का बात करते हैं वो हमेशा बॉटम पे दिखा जाता है। आप चेक कर सकते हैं कितनी छोटी कंपनी है, देखिए बहुत ही छोटी कंपनी, ठीक है। तो ऐसे कंपनी कभी भी आते जाते यहाँ पे रहते हैं, बट हाँ इसका अर्थ ये नहीं कि कोई भी वाहियात कंपनी आपको स्टडी करने के लिए दे रहा हूँ। मतलब बोलते हैं ना, ये एक ऐसा प्लेयर है जो कि आईपीएल में बहुत अच्छा खेल रहा है, डोमेस्टिक क्रिकेट अच्छा खेल रहा है, जो कि हम कह सकते हैं कि इंडिया के लिए खेल सकता है, उसमें वो काबिलियत नजर आती है, इस प्रकार की कंपनी है। नेट प्रॉफिट देखिए, पहले सात करोड़ था, फिर दो करोड़, फिर दो करोड़, एक करोड़। अभी ऐसा परफॉर्मेंस होगा तो स्टॉक तो सीधा नीचे चला गया।
ठीक है, फिर उसके बाद वापस तीन करोड़, बारह करोड़ सडनली एक बीच में लॉस हो गया। अब समझ रहे हो कि कितना ज़्यादा फ्लक्चुएशन यहाँ पे होता है इन कंपनीज में, तो ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। देन कंपनी ने सात करोड़, आठ करोड़, सत्रह करोड़, बीस crore and right now company twenty seven की ओर बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। डिविडेंड पे आउट रेशो भी हम लोग को अच्छा खासा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड ऐसी कंपनी में बताओ इंस्टीट्यूशंस होंगे क्या ज़्यादा? नहीं होंगे। तो आप चेक कर सकते हैं प्रमोटर के पास लगभग सिक्सटी कितना है, सेवेंटी परसेंट आप बोल सकते हैं, सिक्सटी एट परसेंट, चलो पूरा ही बोल देते हैं। And F S D S ना के बराबर होते ही नहीं है, वो कंपनी अगर बड़ी बनेगी तो आएंगे, बाकी थर्टी परसेंट पब्लिक के पास। तो ये एक पॉइंट आपको पता होना चाहिए कि हाँ ये कंपनी उतनी ही ज़्यादा रिस्की है। अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, कोई रैंडम बाइंग करनी नहीं है, हमेशा मैं आप लोगों को ऐसे ही बहुत सारे स्टॉक स्टडी करने के लिए देता हूँ। इतनी बड़ी शेयर मार्केट की दुनिया, इतने सारे स्टॉक्स होते हैं, बट कुछ फिल्टरेशन लगाते हुए अच्छे स्टॉक आपके सामने लेके आता हूँ, तो इनको स्टडी कीजिए। आपको अच्छा लगता है तो मैंने आपको फॉर्मूला बता के ही रखा हुआ है S Q S A, but वो खुद के दम के ऊपर होना चाहिए। ऐसा नहीं रैंडमली बस किसी ने बोल दिया, मेरा वीडियो देख लिया, मोटिवेशन आ गया, कोई सेंस की बात नहीं है, ठीक है। जैसे स्टॉक गिरेगा मोटिवेशन सब गायब हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है, प्रॉपरली इनको स्टडी करना है, जितना डीपली हो सके मैनेजमेंट एनालिसिस करने की कोशिश करनी है, एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ने हैं। एंड उसके बाद अगर आपको लगता ही है कि बॉस दम है इसमें, एंड अगर, अगर आपको डर लगता है तो खरीद लीजिए, एक क्वांटिटी खरीद लीजिए, दो खरीद लीजिए। मान लीजिए अगर डूब जाता है तो एक ही स्टॉक मतलब एक ही क्वांटिटी के कितना नुकसान होगा, बट अगर चल जाता है तो उससे आपको कॉन्फिडेंस मिलता है। यही वर्क होता है दोस्तों शेयर मार्केट में अगर टिकना है तो। एंड जब आप दो तीन साल इस प्रकार की प्रैक्टिस करोगे एंड जब आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी तरीके से निखर कर आएगी कि आप दस स्टॉक्स ट्राई करते हो, पहले तीन चार ही सही जाते थे, फिर बाद में पाँच छः सही जाना स्टार्ट होंगे, सात जाना स्टार्ट होंगे, तो फिर आप बड़े बड़े यहाँ पे डील ले सकते हो। बट हमें कुछ आगे पीछे पता नहीं है, बस हम रैंडमली बाइंग कर रहे हैं। ये वाला जो टेक्निक है वो बहुत सारे लोगों का मतलब क्या कर लेता है, शेयर मार्केट से एग्जिट करवा देता है। तो ठीक है, इन दोनों कंपनी को क्या कर सकते हो आप, चाहो तो स्टडी कर सकते हो। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट से मेंशन कर दें तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।